जनाब मैं हूँ प्रोफेसर जेठानन्द राही और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मैं आज आया था अपने डेंटल सर्जन के पास कुछ लांटर आप फिलिंग करवाने की यह सामने देखें यह डॉक्टर का क्लिनिक है डेंटी सिमाई यह डॉक्टर तो एक प जो है डॉक्टर की फैसिलिटी हासल थी लेकिन वह अंडेड परसंट नहीं थे कापी चीजें तो हो जाती थी लेकिन उस जो है वह वो समें तो तो मैं डॉक्टर के पास यह मेरी दूसरी विजिट है आज आया हूं और वह मेरे जाप्तों को जो है जहां-जहां ज़रुरत ह सब्स्सक्रा एप तो उनको सब्सक्राइब तो थोड़ा सा जुब करिuis तरफ यह रास्ता जो है जिस तरफ से लेगारे अरहे तार्फ रास्ता आगे जो हो हिजातारा है वेस्ट सी तरफ और यह इस तरफ जो है वो पर आगे ट्रेयन में स्वार होंगा और वहां से रास्ता तो इतना ज्यादा नहीं है मैं चाहूं तो बाट मी कर सकता हूँ जिस चुके भी लंच नहीं किया और गाइबिटिंग भी हूँ तो थोड़ा एत्यात करता हूं क्योंकि गर पर जाने में अगर में वाट करता हूं को पर तक जाने में तकरिवन 15-20 मिनिट लग जाएंगे कम से कर तो पैदर चलते हुए घुजरा तो फोड़ा कम टाइम लग जाएगा त्रेन में ज्यादा स्यादा लगेंगे दो मिनिट और आगे वाट करके जाओंगा तो इसमें पांचे मिनिट और लग जाएंगे तो यह जनाव है डैन फोर रोत और गाडियां देखें जा रही है जो जा रही है वह इस्ट की तरफ जा रही है आगे और जो वहां से वापस आ रही है वह वेस्ट की तरफ जा रही है यह सामगे देखें टेन फोर्ट है और उससे आगे देखें यह जो रोड के ऊपर एक खंबा है इस टीम का और उसके ऊपर यह लाल और वाइट जो है रेड और वाइट है आर यह निशान जो है यह बस स्टाफ के लिए है यहां रोक थी है यह देखें बस स्टाफ है लोगों को पता है किया यह बस रुपती है और यही लोगों को घर भीruktur हैं और यह गाडियों की फारकींग भी एप कुछ सामने में देखने हैं अभी टाइम हुआ है चार बज कर दस मिनिट हुए है तो मेरी अपॉइंट्मेंट जो है तीन बजे की थी और ये मैंने एक चीज नोट की है इनके बास जेंटल सर्जन के पास कि ये प्रेशन को कि घंटे से ज्यादा पर दिखाते मेरी है ये तजर्बा है ये पैशन की घंटे से स्यादा जो है बोगों जाका मैं पाकिस्तान में मैंने देखा है वहां तो मैं मैं वाइफ के साथ जाता हूं वहां पर यह अच्छी बात है तो जोगा जो जाए आज प्रहों नहीं लगा भाता कि अब मेरी बस हो गई है तो उससे पहले उन्होंने खुदी कहा दिया कि इस ओक है कि पिछली बार आया था तो भी जैक्ट जो है वो एक गंटे के बाद उन्होंने कहा था एटे सोक है अब यह जो है वो फिलिक है अर चेगा पर ऐसे हैं यह दरख है और यह ऐसे खूल लगे होते हैं मौसम के स्टोर है यह उस फर्फ से इसकी अंदर जो है सारी चीज़े हैं जो प्रॉष्टनी की होती हैं घर के इस्तमाल के लिए आत्मी जो खाले बिने की सब चीज़े है पहले तो इन्हें स्टोर से उपर आटा उडर नहीं मिनता हैं लेकर आप दूने पता है कि आपी लोग यहां इंडिया के वाकिस्तान के स्री लंका के और कई ऐसे मुलतों के जो रोती घर में ऐसे पका कर खाते हैं तो जैना बनी बनाई भी रोती मिलती है लेक्ट फ्रेश पका कर घाते हैं लोग तो इसलिए आटा भी है स्टोर जो है रखने लगे हैं जो सामने देखें वो शॉपर्स जर्ग मार्ट है तो बजाहर तो बंदे को ऐसे लगता है जैसे ये सिरफ इस पर दवा मिलती होगी लेकिन इसके अंदर आप चले जाएं तो दवाओं का तो ही इस्टोर होगा एक तरफ छोटा सा उसका हिस्सा होगा प्रिकिन उसके अंदर ज लेकिन बाकी जो है जो हमारे उदर घर के करीब है शॉपर स्ट्रग मार्ट उसके उपर जो है वो एक चोटा सा पोस्ट आफिस में हो चोटा से मुराद है या इस पेस को यह ज़रूरी जो है वो कवर नहीं करते या कोई ऐसा जैसे हमारे होता है इस पेस बड़ी हो है क्योंकि फिर उसका किराया भी उनको कम देना पड़ता है यहां आपको हैरत होगी यह पोस्ट आफिस भी गॉर्मेंट खुद रन नहीं करती वो भी आगे मुक्तलिफ यगांपर मुक्तलिफ कंपनीज को जो है लीज के तौर पर दिया होता है उससे फिर एफिशन से होती है कंप्रिक्टिशन बढ़ती है सारा एसे है यह देखे है रियल वार् merry नहें है'll a ऐसे हो जो सामने सामने जो है वह देखें कि स्टीट गार कहते है स्ट्रीट कार जा रही ए में SSC में चाइनीज लेडी है लगती चाइनीज है वो चहरे से मुझे लगती है वो सकता है वो चाइनीज नहों वो सामने देखें चर्च है वो चर्च है सामने कि यहां बसक्तवारी आपको घर नजरारा। यह होब है वो सामने के लिए नेसी है और के लेड two 잎 है यहां पर हमारा आना जाना होता है तीन महीने के बाद तो डॉक्टर भैज देता है, सारे टेस्ट होगे वो करवाते हैं, जो भी जर्नल टेस्ट होते हैं, रिक्वाइर्मेंट होती है यहाँ, इस्पेशली जो सीनियर्स हैं उनके लिए, वाटमेरी वाइफ तो बड़ी बिजार होती है, फिर मैंने का शुकर करो के भई, यहाँ प समाइश ठर्ण था, और यहाँ पर यह है, यह भी ऐसे ही है, यह हकीम अप्टिकर्स हैं, यह देखें, हकीम अप्टिकर्स में उसपे गा रहा हूँ high, यह मैंने जो एनक बहनी हुई है, यह जो दोना दर्व से थोड़ी कस्ती, कस्ती हुई है, यहाँ पेहें के सक्त है, और तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक भी करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें थेंक यू अब अपने फैमिली मेंबर्स का बहुत ज़्यादा है तो विपारा भी आपसे उलाकात होगी वो सामने जो रास्ता जा रहा है जहां स्लोडान लिखा हुआ अब देखें वो सुल्तान है और ये हकीम नाम पैचाने पैचाने लगते हैं इंडिया और पाकिस्तान में यह नाम जो है मंग्ला देश में आपने सुने सुनाए है थैंक यू लव यू है